Hello and welcome Krishna coaching online classes. तो हम डिस्कस कर रहे हैं जीके की क्वेश्चन सीरीज। आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 1593 से। ठीक है, क्वेश्चन क्या है? The important surviving work named Saptashati was written by, तो किसने लिखी है? हाला, बाना, जयदेव या फिर डंडिम। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हाला। तो और बाना, बान या बाण भट्ट नाम है इनका, बाण भट्ट, इन्होंने लिखी है हर्षचरित। और जयदेव, जयदेवा की एक फेमस है गीत गोविंद। ठीक है, हम डिस्कस कर चुके हैं लेकिन रिवाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जयदेव है, जयदेव की है गीत गोविंद। नेक्स्ट है which of the following is a Latin poet. तो डेंडिम या फिर भद्रबाहु या फिर जुवेनल या फिर गुणाध्याय। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जुवेनल। ये लैटिन पोइट है एक। नेक्स्ट है the important work of Arthashastra was written by, ये आपको पता ही होगा, माघा, चंद्रसूरी या फिर कौटिल्य या पतंजलि। तो इसका राइट आंसर है कौटिल्य। कौटिल्य की जगह विष्णुगुप्त होता या फिर चाणक्य होता, ये सारे राइट आंसर होते क्योंकि ये एक ही व्यक्ति के नाम हैं। और पतंजलि, पतंजलि का योग से रिलेटेड है और इनकी एक फेमस है महाभाष्य। तो महाभाष्य किसने लिखी है? वो लिखी है पाणिनि, पतंजलि ने। नेक्स्ट है पाणिनि ए संस्कृत ग्रामेरियन रोट। तो पाणिनि ने क्या लिखा है? महाभाष्य तो आपको पता है किसने लिखा है, ये लिखा है पतंजलि ने। अष्टाध्यायी ये है पाणिनि के द्वारा लिखी हुई अष्टाध्यायी। ठीक है, और मनुस्मृति ये मनु महाराज के द्वारा, इसको लॉ बुक भी कहा जाता है। ठीक है, मनुस्मृति को। और रामचरिता या रामचरितमानस, ये रामचरिता मानस, ये आपको पता है किसने लिखी है? दास ने। और जो संपूर्ण रामायण या जो रामायण है वो किसने लिखी है? वो लिखी है महर्षि वाल्मीकि ने। ठीक है, नेक्स्ट है Kali Saratgara was written by, तो ये किसने लिखी है? वाल्मीकि, पतंजलि, सोमदेव या फिर कौटिल्य। तो इसका राइट आंसर है सोमदेवा। ओ सॉरी, ऊपर वाला क्वेश्चन है। तो <clears throat> तो इसका राइट आंसर क्या है? Somdeva, option number C. Next Patanjali का महाभाष्य है, कौटिल्य का आ गया अर्थशास्त्र और वाल्मीकि का है Ramayan. The famous Panchatantra was written by Ved Vyas. Ved Vyas का आपको पता है महाभारत लिखा है, पाणिनि के द्वारा अष्टाध्यायी लिखी है और सोमदेवा का आपने अभी पढ़ा। और विष्णु शर्मा इसका राइट आंसर है। विष्णु शर्मा ने लिखी है पंचतंत्र, पंचतंत्र की कहानियाँ। ये भी आपने छोटे हो होंगे बचपन में पढ़ी होंगी पंचतंत्र की कहानियाँ। नेक्स्ट है अथर्ववेदा डील्स विथ, तो इसका राइट आंसर बताओ। अथर्ववेद आपको पता है चार वेद हैं। सबसे पहला वेद है ऋग्वेद, उसके बाद यजुर्वेद, फिर सामवेद, फिर लास्ट में जो आता है वो है अथर्ववेद। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है none of the none of these. Atharvaveda में क्या है? अथर्ववेद में देखो ब्लैक मैजिक से रिलेटेड प्रेयर्स और हवन वगैरह, या मतलब जो भी तंत्र विद्या का जो भी साधन है, संसाधन है, जितने भी तंत्र विद्या से रिलेटेड काम है वे सारे हैं अथर्ववेद में। और सामवेद में क्या है? सामवेद में जो गायकी से रिलेटेड है सामवेद, गानों से। नेक्स्ट है the ancient book that deals with paediatrics is Atharvaveda या फिर कश्यप कश्यप संहिता या फिर चरक संहिता या फिर सुश्रुत संहिता। तो इसका राइट आंसर क्या है? ये है चरक संहिता। ठीक है, चरक के द्वारा ये लिखी गई थी और इसको बोलते हैं चरक संहिता। नेक्स्ट है classical explosion of Indian medicine with deals with almost all branches of medicine is. तो इसका राइट आंसर बताओ। इसका राइट आंसर भी क्या है? चरक संहिता। चरक संहिता ये मेडिसिन से रिलेटेड है, चरक भी मेडिसिन से रिलेटेड है। ठीक है, और एक है धन्वंतरी, वो भी मेडिसिन से ही रिलेटेड है। नेक्स्ट है where is the Gol Gumbaz the largest dome in the world is situated. तो कहाँ पे है गोल गुंबद? ये है बीजापुर में, option number A Bijapur. Bijapur कहाँ है? ये है कर्नाटका में। और क्वेश्चन ये भी आता है कि गोल गुंबद बनाए किसने किसने थे, किसके द्वारा बनाए गए थे गोल गुंबद? तो इसका राइट आंसर है आदिल शाह। आदिल के आदिल शाह के द्वारा गोल गुंबद बनाए गए थे। इस्लामाबाद पाकिस्तान की राजधानी, ढाका बांग्लादेश की और पेरिस फ्रांस की। नेक्स्ट है the book all's well that end well was written by. तो ये किसने लिखी है ये बुक?
आ, इसका राइट आंसर है William Shakespeare, option number C. England के पोइट हैं, फेमस पोइट हैं, इसलिए इनको बोला जाता है national poet of the England. बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है the author of the book Arms and the Man, ये किसने लिखी है? ये लिखी है option number D, George Bernard Shaw. Next है David Copperfield was written by, David Copperfield, तो ये किसने लिखी है? ये लिखी है चार्ल्स डिकेन ने, ऑप्शन नंबर ए। ये भी इंग्लैंड के ही पोइट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। The book that contains a harassment of Indian history was the Vedic period till independence is. तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। इसके बारे में ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। और ये किसके द्वारा लिखी गई है ये बुक? ये लिखी है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये बुक लिखी गई है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। आनंद मठ किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है बंकिम चंद्र चटर्जी या फिर Bankim Chandra Chattopadhyay. My experiment with the truth Mahatma Gandhi की ऑटोबायोग्राफी है। India wins freedom Abul Kalam Azad की है। ठीक है, नेक्स्ट है the author of Gitanjali was awarded with Nobel Prize for Literature in 1913 was writing the soul string poems was he was. देखो थोड़ा लंबा क्वेश्चन है, घुमा फिरा के पूछा हुआ है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर तो आपको पता ही होगा। इसका राइट आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जिनको फर्स्ट नोबेल प्राइज़ मिला था, जो कि एशिया में फर्स्ट था 1913 में गीतांजलि के लिए, और ये लिटरेचर की फील्ड में। मौलाना अब्दुल कलाम के आपने पढ़ा इंडिया विंस फ्रीडम इनकी बुक है, और ये फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं इंडिया के। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की आपने पता है आपको, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। और बंकिम चंद्र चटर्जी की जो नोवेल है आनंद मठ, उससे हमने लिया गया है हमारा national song. Okay, next question देखो। The book, the book that contains a story on the French Revolution by Charles Dickens is. तो इसका राइट आंसर है a tale of two cities.
A tale of two cities. Next है War and Peace in novel by Tolstoy depicts War and Peace. तो ये क्या है, देखो ये है Russian life set against a background of Nepal Napoleon's invention, option number A. Next question देखो, doctor Shivarama Shivarama Karanth wrote a book in Kannada for which he was honoured with the Jnanpith award in. तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है option number B. Option number है इसका option number A, sorry option number A Mukhiya Kanasunglu, option number A है इसका। ठीक है, नेक्स्ट है ऑप्शन नंबर ए हो गया। नेक्स्ट देखो, Lajja, Lajja is a novel, तो रिटन बाय तस्लीमा नसरीन, बिल्कुल सही है, बहुत ही फेमस और बहुत कंट्रोवर्सी में रहती हैं ये तस्लीमा नसरीन। और देखो, when in July 1993 on the grounds that it was fanning mistrust and misunderstanding between Hindu community in Bangladesh and Muslim fundamentalist group, तो बिल्कुल सही है, ये भी दोनों क्वेश्चन इसके, दोनों ऑप्शन इसके सही है। तस्लीमा नसरीन बांग्लादेश की ही एक राइटर हैं और बहुत ही कंट्रोवर्सी में रहती हैं और पता नहीं क्या क्या लिखती रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो, the author Salman Rushdie was awarded the Booker of Bookers Prize award on September 1903 for the novel. तो ये किस नोवेल के लिए मिला था? इसका राइट आंसर है मिडनाइट्स चिल्ड्रन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the official report of the British government is contained in, तो blue book, green book, grey book या फिर ऑरेंज। तो इसका राइट आंसर है ब्लू बुक। ब्रिटिश गवर्नमेंट की जो ऑफिशियल रिपोर्ट है वो कौन सी बुक में आती है? वो उसको बोलते हैं ब्लू बुक। तो येलो बुक कहाँ की है ये बताओ? ये है official book of the French. ठीक है, तो इस पर कन्फ्यूज नहीं होना। ब्लू बुक जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट से रिलेटेड है और जो येलो बुक है वो फ्रेंच गवर्नमेंट से रिलेटेड है। ठीक है, तो यहाँ से आगे हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।